नमस्कार दोस्तों, मैं राज नरवरे आपके अपने YouTube channel R K coaching classes में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। ये हमारी सीरीज का फोर्टीन्थ नंबर का पार्ट है। इसके पहले भी कुछ वीडियो अपलोड हो चुके हैं, अगर आपने नहीं देखे हैं तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, वहां से जाकर उन्हें देख सकते हैं। इसके साथ साथ प्रीवियस ईयर के पेपर भी अपलोड कर दिए हैं, वो भी आप देख सकते हैं। और इसके साथ ही 25 नंबर की जो सीरीज चल रही है वो भी आप देखिए। देखो रेगुलर नहीं हो पा रहे हैं किसी कारणवश, और अभी तो हमने बहुत दिनों के बाद ये वीडियो अपलोड कर रहे हैं, कोई कारणवश हम लोग वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहे थे, इसके लिए आपसे बहुत, आप लोगों से बहुत बहुत माफ़ी चाहते हैं। ठीक है, तो हम जल्द ही हम क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। कोशिश करेंगे कि हम रेगुलर तो नहीं, फिर भी एक दिन के बाद तो भी वीडियो हम जो अपलोड कर पाएँ। ठीक है, पहला क्वेश्चन है कि मध्य ऊपरी बाह की परिधि पोषण स्थिति का एक उपयोगी संकेतक है और खालिस्तान को खारिज करने में मददगार है। Mid upper arm circumference is a useful indicator of nutritional status and help to rule out. Option है आपके पास मसल वेस्टिंग, पेशीय क्षय, body weight and bone weight, metabolic age या नॉन ऑफ दिस, इनमें से कोई नहीं। तो इसके लिए आपका आएगा मसल वेस्टिंग, पेशीय क्षय ऑप्शन जो है इसका आपका राइट हो जाएगा। इसका मतलब फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका आपका राइट हो जाएगा। ठीक है, ये सभी प्रीवियस ईयर के पेपर है जो एग्जाम में पूछे गए, nutrition एंड पोषण से क्वेश्चन है। और मेरे दोस्त, अगर आपने सीरीज देखी होगी, आपने अगर CHO का पेपर देखा होगा तो इसमें से कुछ क्वेश्चन जो है CHO के एग्जाम में भी पूछे गए हैं। ठीक है, तो आपके एग्जाम में भी एक दो क्वेश्चन जो है बनने के चांसेस है, तो आप प्लीज़ इस सीरीज़ को ज़रूर देखिए। और अगर आप इसकी पीडीएफ चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हैं, आपको इसकी पीडीएफ भी मिल जाएगी। बस आपको उसके लिए मात्र ट्वेंटी रुपीज़ जो है पे करने होंगे। कितने रुपए? ट्वेंटी रुपीज़ जो है पे करने होंगे। ठीक है, सेकेंड क्वेश्चन है कि कुपोषित गर्भवती माता में प्रोटीन प्रोटीन की मात्रा, सॉरी कुपोषित गर्भवती माता में प्रोटीन की मात्रा खालिस्तान द्वारा बढ़ाई जा सकती है। चना या सॉरी छना हुआ दानेदार मांस व मछली दोनों, मथी हुई दाल के सूप, मलाई के उतरे दूध या फिर उपयुक्त सभी। तो उपयुक्त सभी जो है ऑप्शन राइट हो जाएगा। देखिए, मैं पहले भी आपको एक ट्रिक आपको बता चुका हूं कि अगर आपके एग्जाम में आपको अगर क्वेश्चन नहीं बन रहे हैं, तीनों ऑप्शन आपको नहीं पता है और लास्ट में अगर उपयुक्त सभी लिखा हुआ है, तो कोशिश कीजिए कि अगर आप कोई भी मतलब अपने माइंड से सोचकर अगर कोई ऑप्शन लगा रहे हो तो आप फोर्थ ऑप्शन उपयुक्त सभी पर क्लिक जरूर कीजिएगा। 99% चांसेस होंगे कि ये ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। देखिए, मैं आपको कोई मतलब वो कहते हैं ना तुक्का लगाने का नहीं बता रहा हूँ, लेकिन आप कोशिश अगर आपको नहीं पता है, आप अपने माइंड से कुछ भी लगा रहे हैं तो उपयुक्त सभी लगाना सबसे ज़्यादा प्रॉफिटेबल होगा, जो आपका राइट होने के ज़्यादा चांसेस होंगे। ठीक है, उपयुक्त सभी, उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त सभी, ठीक है, ये याद रखिएगा। थर्ड क्वेश्चन है कि वह प्रक्रिया जिसके द्वारा व्यक्ति का प्रतिरक्षा तंत्र प्रतिरक्षा जन इम्यूनोजेन नामक एजेंट के विरुद्ध दृढ़ीकृत हो जाता है, खालिस्तान कहलाती है। सक्रिय प्रतिरक्षा, निष्क्रिय प्रतिरक्षा, प्रतिरक्षीकरण, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसे हम लोग क्या कहते हैं? प्रतिरक्षण इम्यूनाइजेशन कहते हैं। क्या कहते हैं इसे? इम्यूनाइजेशन कहते हैं। थर्ड ऑप्शन जो है आपका इसमें राइट हो जाएगा, ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन है, थोड़ा स्पीड से चलेंगे, 55 क्वेश्चन हमें यहाँ पर कवर करने हैं। फोर्थ क्वेश्चन है, अनाजों में किस अमीनो अम्ल की कमी होती है? मिथियोनिन, ट्रिप्टोफेन, फेन, लाइसिन या फिनी, फिनिल एलानिन। क्या हो जाएगा? लाइसिन। लाइसिन आपका ऑप्शन थर्ड जो है राइट हो जाएगा। अनाजों में किसकी कमी होती है? कौन से अमीनो अम्ल की कमी होती है? लाइसिन की कमी होती है। अम्ल कौन से होते हैं? अम्ल वो जो स्वाद में खट्टे होते हैं। स्वाद में कैसे होते हैं? खट्टे होते हैं। और इनका पीएच मान कैसा होता है? सात से अगर किसी भी पदार्थ का पीएच मान कम है तो वो अम्ल कहलाएगा, सात से अधिक है तो वो क्या कहलाएगा? क्षार कहलाएगा। सात से कम, सेवन सात से अगर माइनस में जा रहा है तो वो अम्ल कहलाएगा, सात से अगर प्लस में जा रहा है तो वो क्या कहलाएगा? क्षार कहलाएगा, बेस कहलाएगा। लेकिन अगर जिसका मान सात होता है उसे हम उदासीन कहते हैं, न्यूट्रल कहते हैं, और वो क्या होता है? हमारा पानी होता है। क्या होता है? पानी होता है। तो अनाजों में कौन सा अमीनो अम्ल की, कौन से अमीनो अम्ल की कमी होती है? लाइसिन की कमी होती है। फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन है कि अध्ययनों से पता चला है कि मुख्य भोजन के साथ एस्कॉर्बिक अम्ल से समृद्ध फलों के सेवन से खालिस्तान में सुधार आ सकता है। हीमोग्लोबिन के स्तर, कोलेस्ट्रॉल के स्तर, ट्राइग्लिसराइड के स्तर या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसमें हीमोग्लोबिन के स्तर हम फर्स्ट ऑप्शन जो है राइट कर सकते हैं, हीमोग्लोबिन के स्तर। और एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा, कुछ बच्चों के कमेंट्स आएंगे कि सर आपके जो वीडियो जो अपलोड हो रहे हैं ये सफिशियंट होंगे क्या एग्जाम के लिए? देखिए बेटा, मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि ये आपके एग्जाम के लिए सफिशियंट नहीं है। आपको और जो आपकी 75 नंबर की तैयारी है वो अलग से करनी पड़ेगी, ठीक है। इसके लिए सिर्फ आपके मैक्सिमम 25 नंबर, नंबर को कवर करेंगे। हाँ, ये जो अभी सीरीज़ हमारी nutrition and health से चल रही है, इसमें से कुछ क्वेश्चन जो है आपके 75 नंबर के एग्जाम में भी आएंगे, लेकिन पूरे तरीके से हम इस चीज़ को कवर नहीं कर पा रहे, कर पाएंगे, ठीक है। हम आपको पहले भी बता चुके हैं, तो आप ऐसा ना करें कि भाई इसी वीडियो के भरोसे बैठे रहे कि सर इसी में से सब कुछ आएगा। तो देखो, मैं हर चीज़ आपको क्लियर बता देता हूँ पहले ही कि आप ऐसा नहीं कि कोई चैनल चलाना है या हमारे वीडियो को आप ज़्यादा शेयर करो, लाइक करो, ये ज़रूरी नहीं। आपके लिए जो चीज़ इंपॉर्टेंट है मैं वो जितना कोशिश कर सकता हूँ उतना मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। बाकी आपको एक्स्ट्रा एफर्ट सिलेक्शन चाहिए तो एक्स्ट्रा आपको कहीं से पढ़ना पड़ेगा, वो आप देख लीजिए यूट्यूब पर कोई चैनल अवेलेबल हो या कहीं भी ऑफलाइन अगर आप कोचिंग कर रहे हो तो ये तो बहुत अच्छी बात है, आप वहाँ से उन्हें देख सकते हैं, ओके।
ये आपके लिए सिर्फ थोड़ी सी हेल्प है जो आपको एग्जाम में हेल्प कर सकती है, ठीक है। छठवां क्वेश्चन है कि सुबह की उबकाइयों से राहत देने के आहारीय हस्तक्षेप में क्या होना चाहिए? सूखे हाइड्रो कार्बोहाइड्रेट खाद्य पदार्थ जैसे क्रैकर्स, कम सोडियम वाला आहार, एंटासिड प्रतिआम्ल या अंतःशिरीय तरल या इंट्रावीनस हम जिसे कहते हैं। तो देखिए क्या बोला है, सुबह की उबकाई क्या होता है? सुबह की उबकाई, जब हम सुबह उठते हैं तो मुंह खुलता है ना, मुंह बहुत बड़ा मुंह खोलते हैं, तो यही आपकी क्या होती है, सुबह की उबकाई, आलसी जो कहते हैं हम, आलसी फैलाते हैं, तो यही आपकी क्या होती है, सुबह की उबकाई होती है। और इसी को अगर हमें कम करना है तो सूखो, सूखे carbohydrate, dry carbohydrates food like crackers के जैसे जो ड्राई कार्बोहाइड्रेट फूड होते हैं वो हमें जो है लेना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवंथ नंबर का क्वेश्चन है कि जिन वृद्ध व्यक्तियों के पास भोजन की सीमित पहुंच होती है, जो अकेले रहते हैं, जिनकी आयु कम होती है और जिनके पास परिवहन की खराब सुविधाएं होती हैं, वे खालिस्तान के प्रति असुरक्षित हैं। प्रोटीन ऊर्जा कुपोषण, ऊर्जा कुपोषण, प्रोटीन कुपोषण, उपरोक्त में से कोई नहीं, तो वो है protein energy malnutrition, protein ऊर्जा कुपोषण हम उसे कह सकते हैं। फर्स्ट ऑप्शन जो है इसमें आपका राइट हो जाएगा। एट्थ नंबर का क्वेश्चन है कि माता का शरीर विशेष जीवन आधारित तंत्रों के माध्यम से गर्भस्थ शिशु को पोषक तत्वों की आपूर्ति देता है, वह तंत्र है अपरा बीजांडसन प्लेसेंटा, उल्व तरल, एम्ब्रियोटिक फ्लूइड, नाभि रज्जु गर्भनाल या उपयुक्त सभी। देखिए उपयुक्त सभी इसमें भी आपका राइट हो जाएगा, उपयुक्त सभी। आपने देखा होगा अक्सर क्वेश्चन जो है जिसमें उपयुक्त सभी दिए हैं वो राइट हो रहे हैं। देखो अक्सर मतलब सिर्फ 99%, 1% फिर भी नहीं, ठीक है। ट्यूबरक्लोसिस संक्रमण फैलाने वाले रोगजनकों का फैलाव रोकने के लिए अपनाई जाने वाली मानक सावधानियों में शामिल है हाथों से हाथों की स्वच्छता, उचित व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण, श्वसन संबंधी स्वच्छता तथा खांसने संबंधी शिष्टाचार। उपयुक्त सभी, सभी ऑप्शन इसमें ऑल ऑफ द एबव जो है राइट हो जाएगा, ऑल ऑफ द एबव जो है राइट हो जाएगा। ट्यूबरक्लोसिस टीबी संक्रमण फैलाने वाले रोगजनकों का फैलाव रोकने के लिए अपनाई जाने वाली मानक सावधानी कौन कौन सी सावधानी होती है? सबसे पहले तो हाथ आपके स्वच्छ होने चाहिए। दूसरी चीज, उचित व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण का आपको उपयोग करना चाहिए। श्वसन संबंधी स्वच्छता, खांसते संबंधी शिष्टाचार कि आप खांस रहे हो तो मुंह पर रुमाल होनी चाहिए, ठीक है, सांस लेते समय, ये सभी जो है हमें सावधानियाँ जो है रखनी पड़ती हैं किससे, ट्यूबरक्लोसिस से अगर आपको बचना है तो, या किसी को फैलने से रोकना है ट्यूबरक्लोसिस, सॉरी किस किसी को क्या ट्यूबरक्लोसिस को फैलने से अगर आपको रोकना है तो, ठीक है। दसवां है कि कौन सा वैक्सीन गर्भावस्था के निषिद्ध है, वैक्सीन कौन सी, ओपीवी, इन्फ्लुएंजा, रूबेला या टिटनस। रूबेला कौन सी वैक्सीन, रूबेला वैक्सीन जो है गर्भावस्था में निषिद्ध है, ठीक है। ग्यारहवें नंबर का क्वेश्चन है कि विद्यालयी बच्चों के भोजन संबंधी व्यवहार को आकार देने में कौन से उपाय सहयोग हो सकते हैं। सुनिश्चित करें कि बच्चे को पर्याप्त मात्रा में फल, सब्जियां, दुग्ध में उत्पाद मिले। स्वास्थ्य पर विभिन्न खाद्य पदार्थों के प्रभाव के बारे में बताना, खान पान की आदतें, अच्छी आदतें सिखाना, उपयुक्त सभी सभी ऑप्शन जो है इसमें भी राइट हो जाएंगे, ठीक है। विद्यार्थी बच्चों के भोजन संबंधी ये कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपको समझ आ जाएंगे, ऐसे ही पढ़ के समझ आएंगे, नॉर्मल डेली लाइफ के जो हैं ये क्वेश्चन हैं। बारहवां नंबर का क्वेश्चन है कि आवश्यक वसा अम्लों जैसे अल्फा लिनोलेनिक अम्ल एवं लिनो, लिनोलेनिक अम्ल आदि की पोषण संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए क्या आवश्यक है। लिपिड वसा तेल, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन या विटामिन, तो इसे हम कहेंगे लिपिड वसा तेल जो है इसे कहते हैं lipid fat oils. First option जो इसमें आपका राइट होगा। थर्टीन नंबर का है, यदि माता का आहार गुणात्मक या मात्रात्मक दृष्टि से अपर्याप्त हो तो वह गर्भस्थ शिशु की वृद्धि और विकास की सीमित कर देगा, वृद्धि बढ़ाएगा, विकास बढ़ाएगा या परिणाम बढ़ाएगा। यदि माता का आहार गुणात्मक या मात्रात्मक दृष्टि से अपर्याप्त मात्रा में आपको दिख रहा है, क्वालिटी भी अच्छी नहीं है, क्वांटिटी भी कम है, तो क्या होगा? एक तो सबसे पहले तो गर्भस्थ शिशु जो है उसकी वृद्धि और विकास को सीमित कर देगा। भाई जो भी पोषण है, पोषण का डायरेक्ट इफेक्ट शिशु पर पड़ेगा, जो गर्भ के अंदर जो शिशु है उस पर ही पड़ेगा। अगर गर्भ की ये सॉरी पोषण की जो आपकी डाइट है अगर उसकी क्वालिटी नहीं है, क्वांटिटी क्वालिटी तो है ही नहीं, उसके साथ क्वांटिटी भी कम है, क्वांटिटी भी नहीं है, तो वो फिर आपके क्या करेगा, शिशु की वृद्धि में, विकास ग्रोथ में जो है कमी कर देगा, या मतलब ग्रोथ रोक देगा, उसके विकास को जो है, डेवलपमेंट को जो है रोक देगा। फोर्टीन्थ नंबर का क्वेश्चन है कि जन्म के समय भार कम होने के पीछे कई कारक हो सकते हैं, जिनमें से शामिल है, शामिल है माता की आयु, एक से अधिक प्रसव, माता की अनुचित या अपर्याप्त प्रसव पूर्व देखभाल। सभी ऑप्शन जो है राइट हो सकते हैं। इसके पहले भी ये क्वेश्चन आई थिंक रिपीट हो चुके हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, माता की आयु पर भी डिपेंड करता है, एक से अधिक प्रसव हुआ है उस पर भी डिपेंड करता है, और माता की अनुचित या अपर्याप्त प्रसव पूर्व देखभाल जो है उस पर भी ये जो है डिपेंड करता है। फिफ्टींथ नंबर का क्वेश्चन है कि हेपेटाइटिस ए खालिस्तान के कारण होता है, मल संदूषण, भोजन संदूषण, जल संदूषण।
या सेरेम हेपेटाइटिस नामक एक जीवाणु। तो ये होता है मल संदूषण के कारण हेपेटाइटिस ए। किसके कारण? मल संदूषण के कारण। सिक्सटीन नंबर का क्वेश्चन है कि एक खनिज जो अस्थियों व दांतों के अच्छे विकास के लिए महत्वपूर्ण है, सेलेनियम, आयरन, कैल्शियम या कॉपर क्या हो सकता है? अब जब दांत और अस्थियों की बात कहें ना तो कैल्शियम ऑप्शन जो आपका राइट हो जाएगा। आपके दांत जो हैं और अस्थियां जो हैं वो कैल्शियम की बनी होती है। किसकी? कैल्शियम और फास्फोरस दोनों इसमें होता है, तो कैल्शियम ऑप्शन जो इसमें आपका राइट हो जाएगा। सेवनटीन्थ नंबर का है कि ICMR 2010 के अनुसार पूर्वी विद्यालय बच्चे वन टू थ्री वर्ष हेतु ऊर्जा एवं प्रोटीन की अनुशंसित आहारीय अनुमति one zero six zero kilo calorie से sixteen point seven gram, one four double zero kilo calorie से twenty point zero gram, one six six zero calorie से one six point seven gram, one three six kilo calorie से ट्वेंटी ग्राम। तो इसमें हो जाएगा one zero six kilo calorie से सिक्सटीन पॉइंट सेवन ग्राम। पहला ही ऑप्शन जो है इसमें आपका राइट हो जाएगा। एटीन्थ नंबर का क्वेश्चन है कि गर्भावस्था के दौरान कम प्रोटीन वाले आहार के कारण क्या होते हैं? पोषण संबंधी एडिमा, रक्ताल्पता एनीमा, रक्तपान के दौरान दुग्ध स्राव का प्रभावित होना, उपयुक्त सभी क्या होगा? ऑप्शन आपको पता है इसमें उपयुक्त सभी फोर्थ ऑप्शन जो है इसमें राइट हो जाएगा। गर्भावस्था के दौरान कम प्रोटीन वाले आहार के कारण आपको पता है कि पोषण संबंधी एडिमा हो सकता है, एनीमिया हो सकता है, रक्तपान के दौरान दुग्ध स्राव को भी प्रभावित कर सकता है। तो सभी ऑप्शन जो है इसमें आपके राइट हो जाएंगे। कि एन एन एम बी का पूरा नाम क्या है? एन एन एम बी का फुल फॉर्म आपको बताना है। National network management bureau, national nutrition monitoring bureau, national nutrition management bureau या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो एक तो ऑप्शन आपका राइट होगा, कोई ना कोई तो ऑप्शन राइट होगा, और वो ऑप्शन है आपका नेशनल nutrition मॉनिटरिंग ब्यूरो। क्या है? नेशनल nutrition मॉनिटरिंग ब्यूरो हम इसे कह सकते हैं। सेकंड ऑप्शन जो है इसमें आपका राइट हो जाएगा। ठीक है, forty one sorry twenty one question है कि इनमें से कौन अनुपूरक आहार कार्यक्रम नहीं है? बा, बालबाड़ी आहार कार्यक्रम, मध्याह्न भोजन कार्यक्रम, संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना या आईसीडीएस। तो इसमें है संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना का इससे आहार से कोई मतलब नहीं है। ये आहार कार्यक्रम की अगर बात करें, सप्लीमेंट्री फीडिंग प्रोग्राम की अगर हम बात करते हैं तो इसमें हमें रोजगार योजना से क्या मतलब है? तो ये ऑप्शन तो आपका गलत होता है। इसका मतलब इस क्वेश्चन के लिए ये ऑप्शन राइट होगा, क्योंकि यहाँ पर क्या पूछा है, नहीं पूछा है। इस नहीं पर जरूर ध्यान दीजिएगा, अक्सर बच्चे जो है इसे छोड़ देते हैं। बालवाड़ी आहार कार्यक्रम इसी के अंतर्गत आता है, मध्याह्न भोजन कार्यक्रम भी है, आईसीडीएस तो है ही है। ठीक है, तो एक संपूर्ण ग्रामीण रोजगार कार्यक्रम जो है ऑप्शन इसमें राइट हो जाएगा आपका।
22 नंबर का क्वेश्चन है कि वयस्कों की पोषण संबंधी आवश्यकताएं खालिस्तान के अनुसार अलग अलग होती हैं। शरीर के भार एवं वायु, आयु व लिंग, शारीरिक गतिविधि, शारीरिक क्रियात्मक अवस्था, उपयुक्त सभी सभी ऑप्शन जो है राइट हो जाएगा। देखो शरीर के भार के अनुसार वो भोजन करेगा, सीधी सी बात है, पोषण उसी के अनुसार उसको चाहिए। शरीर की गतिविधि, एक्टिविटी, किस प्रकार के काम वो कर रहा है, क्या क्रियात्मक अवस्था उसकी क्या है, फिजियोलॉजिकल स्टेट किस प्रकार की है, तो ये सभी फैक्टर जो है डिपेंड पर डिपेंड करता है उसका पोषण कैसा होना चाहिए। ओके, तो उपयुक्त ऑप्शन जो है राइट होगा। 23 नंबर का क्वेश्चन है कि गर्भावस्था के दौरान भार में अधिकांश वृद्धि खालिस्तान में होती है। पहली तिमाही, दूसरी तिमाही, उपयुक्त दोनों या तीसरी तिमाही, तो उपयुक्त दोनों जो है राइट हो जाएगा। फर्स्ट पहली तिमाही में भी और सेकंड तिमाही में भी भार में वृद्धि होती है, तो उपयुक्त ऑप्शन जो है राइट हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन राइट हो जाएगा। ठीक है, 24 नंबर का क्वेश्चन है, टीकाकरण से कौन सी बीमारी को नियंत्रित नहीं किया जा सकता? पोलियो, खसरा, डिप्थीरिया या एनीमिया। किसे जो है टीकाकरण से ठीक नहीं किया जा सकता? तो वो है खसरा। बाकी सभी के टीके रखते हैं, पोलियो के, डिप्थीरिया के। ठीक है, तो ये हमें याद रखना है, खसरा टीकाकरण से जो बीमारी है जिसे हम ठीक नहीं कर सकते वो है कौन सी बीमारी? खसरा की बीमारी हम इसे कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? खसरा की बीमारी हम इसे कह सकते हैं। अब बात करते हैं कि खसरा किसके कारण होता है। तो खसरा जो होता है मोरबिली वायरस के कारण होता है। किसके कारण होता है? वायरस के कारण होने वाला एक रोग है खसरा, जिसे हम कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 25 नंबर का है कि गर्भावस्था के 33वें सप्ताह से लेकर पूर्ण समय के प्रसव तक स्वस्थ माता को किस अंतराल पर प्रसव पूर्व जांच कराते रहना चाहिए? सप्ताह में एक बार, दो सप्ताह में एक बार, तीन सप्ताह में एक बार या चार सप्ताह में एक बार। तो सप्ताह में एक बार जो है जांच, वीकली वंस जो है जांच कराते रहना चाहिए। ये सभी फैक्ट आपको याद रखना है, नॉर्मल से क्वेश्चन है। 26 नंबर का क्वेश्चन है, गर्भावस्था का पहला संकेत आमतौर पर क्या होता है? मासिक धर्म नहीं होना, तुरंत भार बढ़ना, उबकाई आना या भंगुर नाखून। तो मेरे ख्याल से तो मासिक धर्म नहीं आना क्या होता है, पहला संकेत आपके लिए यही होता है, मासिक धर्म का नहीं आना, यही आपके लिए संकेत होता है कि प्रेगनेंसी का जो संकेत अगर हम कहें तो सबसे पहले इसी से हमें पता चलता है। नेक्स्ट है कि 27 नंबर का है कि ओआरएस फार्मूले में शर्करा की मात्रा बढ़ाने से क्या होगा? दस्त और बिगड़ जाएंगे, पोषक मान बढ़ जाएगा, वह खतरनाक हो जाएगा, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो दस्त और बिगड़ जाएंगे, क्या हो जाएगा? दस्त और बिगड़ जाएगा अगर ओआरएस के फार्मूले में शर्करा की मात्रा जो है अगर हम बढ़ा देते हैं तो, ठीक है, इसलिए शर्करा की मात्रा जो है उसमें लिमिटेड रखी जाती है। 28 नंबर का क्वेश्चन है कि नामक खालिस्तान नामक एंटीबायोटिक दांतों का रंग बिगाड़ देता है। पेनिसिलिन, स्ट्रेप्टोमाइसिन, टेट्रासाइक्लिन या नियोमाइसिन। तो ये इसमें आपका ऑप्शन राइट होगा, थर्ड राइट हो जाएगा, टेट्रासाइक्लिन जो है ये दांतों का रंग जो है क्या कर देता है, बिगाड़ देता है, चेंज कर देता है। ट्वेंटी नाइन नंबर का है कि खसरे के संबंध में इनमें से किसे छोड़कर शेष सभी सत्य हैं। लक्षणहीन संक्रमण 10 से 14 दिनों की रोगोद्भवन अवधि, कुपोषितों में अधिक गंभीर, द्वितीय आक्रमण आक्रमण दर थर्टी परसेंट। तो इसमें आपका राइट हो जाएगा द्वितीय आक्रमण दर थर्टी परसेंट जो है, ये ऑप्शन आपका फोर्थ जो है राइट हो जाएगा। थर्टी नंबर का क्वेश्चन है कि भोजन में क्या कार्य है, भोजन के क्या कार्य है, जीवन कायम रखना और संरक्षण, वृद्धि और विकास, महत्वपूर्ण अंगों की क्रियाशीलता तथा ऊर्जा उत्पादन, उपयुक्त सभी। तो इसमें भी आपका ऑप्शन जो है राइट होगा, उपयुक्त सभी चारों ऑप्शन, तीनों ऑप्शन जो है राइट हो जाएंगे। थर्टी वन नंबर का क्वेश्चन है कि आई सी एम आर 2010 के अनुसार गर्भवती स्त्री हेतु प्रोटीन की अनुशंसित आहारीय अनुमति है। देखिए ये फैक्ट जो है याद रखिए, इस टाइप के क्वेश्चन जो है CHO में भी पूछे गए हैं। तो ये है 78 ग्राम प्रतिदिन, 58 ग्राम प्रतिदिन, 58 ग्राम पर डे या 55 ग्राम पर डे। तो इसमें आपका ऑप्शन जो है राइट होगा 78 ग्राम पर डे ऑप्शन जो है फर्स्ट जो है राइट हो जाएगा। थर्टी टू नंबर का क्वेश्चन है कि कर्णमूल शोध गलसुआ मम्प्स की रोग रोगोद्भवन अवधि खालिस्तान होगी दस दिन, अठारह दिन, पाँच दिन या चौदह दिन। तो अठारह दिन सेकेंड ऑप्शन जो है इसमें आपका राइट हो जाएगा। कितनी? अठारह दिन। थर्टी टू, थर्टी थ्री नंबर का क्वेश्चन है कि उच्च रक्तचाप के मामले में इनमें से किसे छोड़कर अन्य सभी जोखिम कारणों से में संशोधन किया जा सकता है। अल्कोहल का सेवन, आयु, मोटापा या नमक का सेवन। तो आयु जो है इसे हम लोग चेंज नहीं कर सकते आयु से, ठीक है। क्या बोल रहा है कि उच्च रक्तचाप के मामले में इनमें से किसे छोड़कर अन्य सभी जोखिम कारकों में संशोधन किया जा सकता है। तो आयु है जिसमें हम लोग कोई भी चेंज नहीं कर सकते, लेकिन हाँ अल्कोहल का सेवन कम कर सकते हैं, मोटापा कम कर सकते हैं, नमक का सेवन जो है इसको कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन आयु से हमें आयु को हम कंट्रोल नहीं कर सकते। तो सेकंड ऑप्शन जो इसमें आपका राइट हो जाएगा। थर्टी फोर नंबर का क्वेश्चन है कि कौन से कारक कुपोषण को प्रभावित करते हैं? भोजन की उपलब्धता और सुलभता, परितंत्रीय एवं परिवर्णीय कारक, आर्थिक एवं रोगजनक स्थितियां, उपयुक्त सभी। तो इसमें उपयुक्त सभी ऑप्शन जो है राइट हो जाएगा। थर्टी फाइव नंबर का क्वेश्चन है कि छोटी चेचक चिकन पॉक्स जिसे हम कहते हैं कि संक्रामकता खालिस्तान रहती है, आखिरी पपड़ी गिर जाती है, ददोरे दिखने के छः दिन बाद तक, जब तक बुखार रहे तब तक, या ददोरे दिखने के तीन दिन बाद तक। तो हम इसे क्या कहते हैं? ददोरे दिखने के छः दिन बाद तक छोटी चेचक या चिकन पॉक्स संक्रामकता रहती है। कब तक? ददोरे दिखने के छः दिन बाद तक जो है रहती है। अब बात करते हैं, पूछा जा सकता है किसके कारण होता है, तो जो छोटी चेचक हम कह सकते हैं, छोटी चेचक चिकन पॉक्स, देखो दो होता है, एक चेचक होता है, एक होता है वेरियोला वायरस के कारण और एक होता है वेरीसेला वायरस के कारण। जिस जो छोटी माता हम जिसे कहते हैं वो होता है वेरीसेला वायरस के कारण। किसके कारण? वेरीसेला वायरस। कौन से वायरस के कारण? वेरीसेला वायरस के कारण। दूसरा होता है वेरिओला वायरस के कारण, ठीक है। और ये दोनों किसके कारण होते हैं? वायरस के कारण होते हैं। ये आप याद रखिए, क्वेश्चन पूछा जा सकता है, वायरस के कारण होता है या बैक्टीरिया के कारण होता है, तो वायरस के कारण होता है। थर्टी सिक्स क्वेश्चन है, आई सी एम आर 2010 के अनुसार गर्भवती स्त्री के लिए विटामिन सी की आहारीय अनुमति कितनी है? 60 milligram per day, 45 milligram per day, 55 milligram per day या 40 मिलीग्राम पर डे। तो इसमें हो जाएगा 60 milligram per day, first option जो है इसमें आपका राइट हो जाएगा। 37 नंबर का क्वेश्चन है कि 5 से कम अंडर 5 क्लिनिक किस किन के लिए होते हैं? प्रतिरक्षीकरण, पोषण शिक्षा केंद्र, उपयुक्त दोनों या गर्भवती, तो उपयुक्त दोनों ऑप्शन राइट हो जाएगा। इम्यूनाइजेशन प्रतिरक्षीकरण के लिए होते हैं, पोषण शिक्षा केंद्र भी हम इसे कह सकते हैं, nutrition एजुकेशन सेंटर, तो उपयुक्त दोनों ऑप्शन जो है राइट हो जाएंगे। 38 नंबर का क्वेश्चन है कि वे शरीर में चयापचय गतिविधि के नियंत्रण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं और निकटस्थ मूल तत्वों के उपयोगीकरण में सहायता देते हैं। विटामिन, खनिज, विटामिन और खनिज उपयुक्त में से कोई नहीं, तो इसमें हो जाएगा विटामिन और खनिज, थर्ड ऑप्शन जो है राइट हो जाएगा। 39 नंबर का क्वेश्चन है कि नीचे पोषण न्यूनता विकारों के लक्षण दिए गए हैं, वह लक्षण चुने जो स्कर्वी से संबंधित हैं। होठों का फटना, होठों में दरारें, स्पंजी मसूड़े और उनकी रक्तस्राव होना, मानसिक परिवर्तन या त्वचा पर दरा ददोरे, तो वो हो जाएगा स्पंजी मसूड़े और उनसे रक्तस्राव होना। फोर्टीन फोर्टी नंबर का क्वेश्चन है कि इनमें से किसे छोड़कर अन्य कारकों के कारण चेचक स्मॉल पॉक्स का उन्मूलन हो पाया था। लंबी रोगोद्भवन अवधि, अतिरिक्त मानव भंडार नियंत्रण, शक्तिशाली वैक्सीन या पहचान में सरलता, इसे हम कह सकते हैं अतिरिक्त मानव भंडार नियंत्रण, सेकंड ऑप्शन जो है राइट हो जाएगा। 41 नंबर का क्वेश्चन है कि सबसे हाल में इनमें से कौन सा वैक्सीन प्रस्तुत हुआ है? रुबेला, खसरा, पर्टुसिस या कर्णमूल शोध ग्लासुआ मम्स हम इसे कह सकते हैं, तो इसमें फर्स्ट ऑप्शन राइट हो जाएगा रुबेला। 42 नंबर का है किस वैक्सीन के भंडारण के लिए सबसे कड़ी स्थितियां चाहिए? बीसीजी, ओपीवी, डीपीटी या टेटेनस टॉक्साइड। तो ओपीवी पोलियो की जो वैक्सीन होती है इसके लिए कड़ी स्थितियाँ जो हैं चाहिए स्टोरेज करने के लिए, ये समझ लीजिए तो ठीक है। 43 नंबर का क्वेश्चन है कि हरी पत्तेदार सब्जियाँ और ताज़े फल खालिस्तान का अच्छा स्रोत होते हैं। आहारीय रेशे, प्रोटीन, वसा या साइनोकोबालामिन, तो इसे हम कह सकते हैं आहारीय रेशे, डाइटरी फाइबर्स जो हैं इनमें पाए जाते हैं हरी पत्तेदार सब्जियों में। क्या पाए जाते हैं? आहारीय रेशे। 44 नंबर का क्वेश्चन है कि स्त्रियों की प्रसूतावस्था, प्रसवोत्तर काल की अवधि प्रसव की समाप्ति से लेकर उसके बाद के छह सप्ताह तक, प्राकृतिक प्रसव की प्रक्रिया के दौरान, गर्भावस्था की अंतिम तिमाही के दौरान उपयुक्त सभी, तो इसमें हो जाएगा प्रसव की समाप्ति से लेकर उसके बाद के छह सप्ताह तक, इसे हम क्या कहते हैं? प्रसवोत्तर काल के नाम से जानते हैं। 45 नंबर का क्वेश्चन है कि इन्फ्लुएंजा ए की बड़ी महामारियाँ खालिस्तान के अंतराल पर फैलती हैं, टू दो से तीन वर्ष, दस से पंद्रह वर्ष, बीस से पच्चीस वर्ष या एक वर्ष, बीस से पच्चीस वर्ष। आपका ऑप्शन थर्ड जो है इसमें आपका राइट हो जाएगा। 46 नंबर का क्वेश्चन है कि आईसीडीएस योजना के परिधीय कार्यकर्ता हैं प्रशिक्षित दाइया, आंगनबाड़ी कार्यकृतियाँ, बालवाड़ी कार्यकर्ता या स्वास्थ्य मार्गदर्शिका, तो ये है आंगनबाड़ी कार्यकृतियाँ जो हैं, इसमें आपका सेकंड ऑप्शन जो है राइट हो जाएगा। कौन है ये? आईसीडीएस योजना की परिधीय कार्यकर्ता हम इसे कह सकते हैं, ठीक है। 47 नंबर का क्वेश्चन है कि इनमें से कौन स्तनपान का एक लाभ है? माता का दूध शिशु की पोषण संबंधी आवश्यकताओं के लिए आदर्श रूप से उपयुक्त होता है। इसमें माता से प्राप्त एंटीबॉडी का प्रतिरक्षा कोशिकाएं होती हैं जो शिशु की प्रतिरक्षा तंत्र को दीप्त करती हैं। माता के दूध पर पले शिशुओं को एलर्जी कम होती है। उपयुक्त सभी ऑप्शन जो है इसमें राइट हो जाएंगे। 48 नंबर का क्वेश्चन है कि ग्रहणशील पोषी व पोषी है जिससे जिसमें प्रतिरक्षा क्षमता होती है, हाँ, नहीं, शायद या उपयुक्त में से कोई नहीं, तो इसमें नहीं ऑप्शन जो है राइट हो जाएगा। ग्रहणशील पोषी वह पोषी है जिनमें प्रतिरक्षा क्षमता होती है, नहीं होती है, ठीक है। 49 नंबर का क्वेश्चन है कि छोटे बच्चों को प्रभावित करने वाली एक प्रमुख पोषण संबंधी समस्या जो अन्न अंधता का कारण बन जाती है, आयरन की कमी, विटामिन सी की कमी, विटामिन ए की कमी, कैल्शियम की कमी, विटामिन ए जिसके कारण रतौंधी नामक रोग होता है, यही हमारी क्या होता है, अंधता का कारण बन जाता है, ब्लाइंडनेस का कारण बन जाता है। 55 नंबर का क्वेश्चन है, खालिस्तान की पर्याप्त मात्रा वा, वाला आहार सामान्य गर्भावस्था के लिए उपयुक्त होता है। फर्स्ट ऑप्शन है प्रोटीन, विटामिन, खनिज या कार्बोहाइड्रेट। सेकेंड है वसा और खनिज। थर्ड है कार्बोहाइड्रेट एवं विटामिन। फोर्थ है प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट एवं वसा। तो इसमें आपका ऑप्शन जो है राइट हो जाएगा प्रोटीन का फर्स्ट वाला ऑप्शन राइट होगा, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, विटामिन, खनिज और कार्बोहाइड्रेट। ओके, 51 नंबर का क्वेश्चन है कि वे अमीनो अम्ल जो अपरिहार्य हैं और शरीर में संश्लेषण नहीं होते खालिस्तान कहलाते हैं। पारस्परिक अमीनो अम्ल, अनावश्यक नॉन एसेंशियल अमीनो अम्ल, महत्वपूर्ण अमीनो अम्ल या आवश्यक एसेंशियल अमीनो अम्ल। तो हम इसे कहेंगे आवश्यक एसेंशियल अमीनो अम्ल, फोर्थ ऑप्शन जो है इसमें आपका राइट हो जाएगा। 52 नंबर का क्वेश्चन है कि 70 परसेंट से अधिक पूर्व विद्यालयी बच्चे तथा 90 परसेंट से अधिक गर्भवती स्त्रियां एवं किशोरियां खालिस्तान से पीड़ित होती हैं। आयरन की कमी, सल्फर की कमी, मैग्नीशियम की कमी, फास्फोरस की कमी, आयरन की कमी। फर्स्ट ऑप्शन जो राइट हो जाएगा, 70 परसेंट से अधिक पूर्व विद्यालयी बच्चे या 90 परसेंट से अधिक गर्भवती स्त्रियों की आयरन की कमी हो जाती है। आयरन हमें पालक की सब्जी में बहुत अधिक ज़्यादा आयरन होता है, हरी सब्जियां जरूर खाना चाहिए आयरन के लिए, इसीलिए आयरन की गोलियां भी दी जाती हैं। आपको पता होगा कि आंगनबाड़ी से जो है आयरन की जो है गोलियां दी जाती हैं। ठीक है, 53 नंबर का क्वेश्चन है, इनमें से किसे छोड़कर अन्य रोग अंतर्राष्ट्रीय नियमन अधिनियम के अंतर्गत डब्ल्यू एच ओ को अधिसूचनीय है? प्लेग, डिप्थीरिया, हैजा या पित्रोज। तो इसमें सेकंड ऑप्शन राइट हो जाएगा, डिप्थीरिया। 54 नंबर का क्वेश्चन है कि वह चिकित्सक जो गर्भावस्था के दौरान देखभाल करने में विशेषज्ञ होता है, बाल रोग विशेषज्ञ, स्त्री रोग विशेषज्ञ, प्रसूति विज्ञानी, उपयुक्त में से कोई नहीं, तो उसे हम कहते हैं प्रसूति विज्ञानी। जो गर्भावस्था के दौरान देखभाल करने में विशेषज्ञ होगा उसे हम क्या कहते हैं? प्रसूति विज्ञानी कहा जाता है। 55 और लास्ट क्वेश्चन है कि किस वर्ष में सार्वजनिक वितरण प्रणाली आरंभ हुई जिसने लगभग सार्वभौमिक सार्वजनिक वितरण प्रणाली का स्थान ले लिया? वो हुई 1997 में। कब हुई? उन्नीस सौ सत्तानवे में। तो यहाँ पर हमारे 55 क्वेश्चन इस सीरीज़ के कंप्लीट होते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, इसके साथ साथ अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। और इस वीडियो की, इस सीरीज़ की अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, वहाँ से हम आपको कांटेक्ट कर लेंगे। ठीक है, तो जल्द ही हम आपसे फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।